Hey guys, welcome to my channel. और आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही अमेजिंग सी होम रेमेडी। Now ये एक DIY pack होने वाला है जिसको आप स्टोर भी करके रख सकते हैं, इसको एज अ फेस पैक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एज अ स्पॉट ट्रीटमेंट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नाउ ये पैक क्या करता है, ये एक ऐसा पाउडर है जिसमें बहुत सारी चीज़ें हैं और वो आपके पिगमेंटेशन पे भी काम करती हैं, वो आपके डार्क स्पॉट्स को भी लाइटन करने में हेल्प करती हैं, क्योंकि इसमें जो इंग्रेडिएंट डाले हैं वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं उन चीज़ों को करने में। और हाँ, ये आपकी क्योंकि हमको बहुत सारे फंक्शंस अटेंड करने पड़ सकते हैं और हम चाहते हैं कि हमारी स्किन काफ़ी अच्छी लगे, तो उसमें आपको ये एक clear skin अचीव करने में भी हेल्प करेगी। बहुत ज़्यादा इसके मैं क्लेम्स आपको नहीं दे रही हूँ, आप खुद पे ट्राई कर लीजिएगा इस चीज़ को। और जो भी सारे इंग्रेडिएंट्स मैं मेंशन करने वाली हूँ उनकी डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। सो चलिए स्टार्ट करते हैं without any further ado. Let us get started. Make sure आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही बढ़िया से वीडियोस को देखने के लिए। सब्सक्राइब के पास में जो बेल आइकन है उसको पक्का हिट करिएगा, वरना आपको वीडियोस के बारे में नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे। Let's roll. Okay, so process को स्टार्ट करने से पहले हम हमारे फेस को अच्छे से क्लीन करेंगे और उसके लिए आपको क्लीन फेस की ज़रूरत होती है ना। उसके लिए आपको क्या करना है, एक अच्छे से फेस वॉश से जो भी आपका फेवरेट है, जिसको भी आप इस्तेमाल करना पसंद करते हैं, आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और सेकेंड जो प्रोसेस होगा वो होगा हमारे फेस की एडिशनल जो डर्ट वगैरह होगी उसको भी क्लीन करना बाय यूजिंग रोज़ वाटर, जो कि एक बहुत अच्छे से टोनर का काम करता है। तो मैंने यहाँ पे लिया है ये कॉटन पैड और ये स्क्वायर वाला है, रेक्टेंगल वाला है, जो मैंने अभी मिनीसो से लिया था। और यहाँ पे मैं 2 से 3 ड्रॉप्स इसके ले लूँगी एंड then अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लूँगी। सो इस रोज़ वाटर से ना सिर्फ हमारे फेस की जो डर्ट वगैरह होगी वो क्लीन हो जाएगी, कोई भी चीज़ अगर आप अप्लाई करते हैं आपके फेस पे तो जो डर्ट आपके फेस पे ऑलरेडी है वो और आपके स्किन के पोर्स में चली जाती है, जो कि आपकी स्किन को और ज़्यादा ख़राब बना सकता है। तो अच्छा बनाने के चक्कर में कुछ ख़राब हो जाए तो ऐसा नहीं होने देते हैं। और ये चीज़ आप कर लीजिए। आपके नेक को भी आप एक बार वाइप कर सकते हैं। जिन लोगों को भी चिन पे पिगमेंटेड स्किन की प्रॉब्लम है, मेरी तरह हल्की हल्की सी पिगमेंटेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं, उसके लिए भी आप थोड़ा सा और रोज़ वाटर लेके और हल्का सा प्रेशर देके इस एरिया को क्लीन कर सकते हैं। ये आपके स्किन को बहुत अच्छे से सूद करता है एंड जो भी हम प्रोसेस करने वाले हैं वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होने वाला है। नाउ यहाँ पे जो मैं पैक ट्राई करने वाली हूँ उसके लिए आपको चाहिए होगा एक क्लीन बाउल और उसमें मैं यहाँ पे इस्तेमाल करने वाली हूँ ये 1 टेबलस्पून चावल का आटा। सो ये 1 टेबलस्पून चावल का आटा मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ। नेक्स्ट जो इस पैक में इंग्रेडिएंट हम लेंगे वो लेंगे हम 1 टेबलस्पून Mulethi Powder. Now यहाँ पे मैं एक एक जो टेबलस्पून यहाँ पे ड्राई पाउडर्स का कॉम्बिनेशन बना रही हूँ, इसको आप चाहें तो स्टोर भी कर सकते हैं, 2-3 महीने तक आप इसको आराम से रख सकते हैं बिना कुछ लिक्विड इसमें मिलाए। तो मैं यहाँ पे 1 टेबलस्पून ये Mulethi Powder ले रही हूँ, जिसको हम लिकोरिश पाउडर भी बोलते हैं। ये काफ़ी अच्छा है। एंड बाय the way, ये वाला जो पैक मैं आपको बताने वाली हूँ ये ना सिर्फ आपको हेल्प करेगा clear skin में, बल्कि जो Mulethi Powder होता है ये हेल्प करता है हमारे जो बालों की ग्रोथ होती है उसको भी स्लो डाउन करने में। मैं ऐसा नहीं बोलूँगी कि एक बार में आपके बाल सारे क्लियर हो जाएंगे, नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। सो यहाँ पे मैं ये ऐड करने वाली हूँ उसमें Mulethi Powder. आप चाहें तो उसको 5-5 टेबल स्पून की क्वांटिटी बना के स्टोर कर सकते हैं। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट हमको यहाँ पे चाहिए वो है ये orange peel powder. Now orange peel powder मेरा बहुत अच्छा एक मेरा फेवरेट स्किन केयर के लिए इंग्रेडिएंट है। इसको मैं काफ़ी सारे DIYs में ऑलरेडी यूज़ कर चुकी हूँ और डब्बा बना के मैं इसको रखती हूँ कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ ये 1 tablespoon orange peel powder. So ये भी जाता है इसमें। इनको एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। एंड लास्टली इस जो मिक्सचर है उसमें जाएगा 1 टेबलस्पून Multani mitti powder, क्योंकि मुल्तानी मिट्टी उन लोगों के लिए भी बहुत अच्छा है जिन लोगों की ऑयली स्किन होती है, एक्सेसिव ऑयल को ख़त्म करता है, और नॉर्मल स्किन है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप ऑप्शनल बेसिस पे इसको ले सकते हैं, आप चाहें तो मिलाएं चाहें तो नहीं मिलाएं। And that is all. और हाँ, बाय the way ये वाले सारे जो प्रोडक्ट्स मैंने लिए हैं ये मैंने अमेज़न से लिए हैं। इनके डायरेक्ट परचेस लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, क्योंकि बहुत सारे लोग पूछते हैं कौन सी ब्रांड की मुल्तानी मिट्टी इस्तेमाल कर सकते हैं। और हाँ, एक चीज़ मुझे ध्यान आ गई, नीम पाउडर अगर आपके पास अवेलेबल हो और आपकी है ऑयली और एक्ने प्रोन स्किन तो आप वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। सो यहाँ पे ये हमारा ड्राई पाउडर बनके रेडी हो चुका है। ये ज़्यादा उड़े इससे पहले मैं इसमें थोड़ा सा कुछ मिलाने वाली हूँ। बाय the way इस ड्राई पाउडर को आप स्टोर भी कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पे आपको इसका भी डेमोन्स्ट्रेशन बता देती हूँ। सो मैंने यहाँ पे एक एक टेबल स्पून जो 4 चम्मच मैंने सारे इंग्रेडिएंट के डाले हैं उसको मैं ट्रांसफ़र कर देती हूँ इस कंटेनर में, और मुझे जितनी की भी ज़रूरत होगी उतना मैं निकालने वाली हूँ दोबारा से उस कांच वाले बाउल में। सो मैंने यहाँ पे ये जो ट्रांसफ़र किया हुआ है ये मिक्सचर, इसमें से मैं सिर्फ 1 टेबल स्पून निकाल रही हूँ, जस्ट this much, और इसको मैं ऐड कर रही हूँ इस कांच वाले कंटेनर में। यहाँ पे करने के बाद में मैं यहाँ पे लूँगी एक टमाटर, जिसको हम सिज़र की हेल्प से नहीं बल्कि चाकू की हेल्प से काटेंगे। सो यहाँ पे इसको आपने हाफ कट कर लेना है। Now lemon बहुत अच्छा होता है, आप चाहें तो थोड़ा सा नींबू का जूस भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको हाफ कट कर दिया है, सॉरी 3/4 कट हुआ है, ये 1/4 ये 3/4, मैं यहाँ पे ये वाला इस्तेमाल कर रही हूँ। आपको क्या करना है, इस जो मिक्सचर है इसमें आपको इसको डिप करना है कुछ इस तरीके से, और आपके फेस पे स्क्वीज करते हुए इसको अप्लाई करते जाना है, जस्ट लाइक this. Squeeze करते जाएंगे तो इसमें ये पाउडर अच्छे से स्टिक हो पाएगा और आपके फेस पे अच्छे से लग पाएगा। आप चाहें तो इस मिक्सचर को रोज़ वाटर में मिला के एज अ पैक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत अच्छा रहता है। स्पेशली जो ऑरेंज पील पाउडर है वो और मुलेठी is amazing.
ना इस जूस को आपको अच्छे से इसमें स्क्वीज़ करना है, इसको प्रेस करना है अच्छे से, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पाउडर को आप इस्तेमाल कर सकें। डेली बेसिस पे ये माना जाता है कि आप अगर सिर्फ और सिर्फ 3-4 टेबल स्पून से लेके 1 टेबल स्पून अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं, चाहे आप पूरे दिन में इसको 2 बार करके इस्तेमाल करें या फिर एक बार करके, तो भी आपकी स्किन बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। You just have to use this only for 7 days and in week you can see the results. ये पिगमेंटेशन में भी काम करता है। बहुत सारे लोग बोलेंगे कि हम टमाटर हमको सूट नहीं करता है, तो what you can do is आप इसमें रोज़ वाटर मिला के और उसमें डायरेक्ट इसको एज अ पैक इस्तेमाल कर सकते हैं। पिगमेंटेशन में ये हेल्प करता है या नहीं? बिल्कुल करता है। आप इसको कॉन्सेंट्रेटेड जैसे स्पॉट ट्रीटमेंट हम बोलते हैं, वैसे भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बस इसको स्क्वीज़ करना ज़रा भी ना भूलें। जो डार्क स्पॉट्स की प्रॉब्लम होती है उसमें तो ये काम करता ही है ऑफ कोर्स, लेकिन जो पिगमेंटेड एरियाज़ होते हैं उनको भी काफ़ी अच्छे से क्लीन करता है और आपको हेल्प करता है एक clear skin अचीव करने में। आप चाहें तो इसमें मैंने आपको ऑलरेडी बताया था नींबू के 2-3 ड्रॉप्स भी लाइम जूस के डाल सकते हैं इसमें, और चाहें तो कोई से भी एक आध इंग्रेडिएंट इधर उधर कर सकते हैं, बट Orange peel powder और जो यस्ती मधु था, मतलब जो कि Mulethi Powder था, उसको इस्तेमाल आपको करना ही है, because उन्हीं इंग्रेडिएंट की वजह से आप आपकी जो डार्क स्पॉट्स हैं उनको भी रिड्यूस कर पाएंगे। 3 से 4 दिन पहले ही I got a request कि उनका जो फॉरहेड है वो बहुत ज़्यादा ब्लैक हो गया है। It could be due to sun tan या फिर सन बर्न हो गया होगा, उसमें भी ये रेमेडी बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। ऑल इन ऑल नेचुरल चीज़ों को इस्तेमाल करने के कोई भी नुकसान नहीं है, सिर्फ फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। एंड आप इसको नेक तक भी लगा सकते हैं। और जब आपने एक चम्मच लिया है तो उसमें थोड़ा सा बच जाए मेरी तरह, तो मैं यहाँ पे क्या करने वाली हूँ, मैं यहाँ पे थोड़ा सा रोज़ वाटर मिला के और इसको एज अ पैक भी इस्तेमाल करने वाली हूँ। एंड then इसको 15 मिनट तक रखने वाली हूँ अपने फेस पे। नाउ यहाँ पे ये जो फेस पैक है इसको मैंने रेडी कर लिया है और मैं अपने हाथों से ही सिमिलरली इसको लगाने वाली हूँ, क्योंकि आप चाहें तो फेस ब्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं कर सकती थी लेकिन अभी क्योंकि मेरे हाथ ऑलरेडी ख़राब हो चुके हैं इस फेस पैक में, तो it is the best way. So इसको यूज़ कर लीजिए, नेक तक भी इसको अप्लाई कर लेना है। एंड then आपको इसको रखना है सिर्फ और सिर्फ 15 मिनट या फिर जब तक ये ड्राई ना हो जाए। और इसको उतारने का थोड़ा सा डिफरेंट तरीका है, तो please continue watching. Now once it has almost dried, मैं यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ थोड़ा सा रोज़ वाटर और हाथों को हल्का सा गीला करने वाली हूँ।
यहाँ पे मैंने जो इसको रब करना आपको इसलिए बताया था क्योंकि हमने मुलेठी इसमें इस्तेमाल करी है। मुलेठी में क्या होता है, ऐसे गुण होते हैं जो कि हमारे बालों की हेयर ग्रोथ को स्लो डाउन करते हैं, एकदम से निकालते हैं। वो बच्चों की स्किन पे काम करेगा बट यहाँ पे नहीं, तो इसीलिए हम इसको ऐसे रब करके छुड़ाएंगे इस मास्क को। और जो लेफ्ट ओवर मास्क है उसको मैं प्लेन वाटर की हेल्प से वॉश ऑफ करके निकालने वाली हूँ। Alright, so I have washed my face और मैं इसको बिल्कुल जेंटली और टॉवल ड्राई करने वाली हूँ। अगर आपने इस फेस मास्क को ट्राई किया है और आपकी स्किन ड्राई है तो आपको हल्का फुल्का सा ड्राइंग फील होगा आपकी स्किन में, तो उसको मॉइस्चराइज करने के लिए you can simply use थोड़ा सा एलोवेरा जेल या फिर आपका favourite moisturiser. And that's all about this face mask. आपको इस ईजी से DIY home remedy को ट्राई करना है सिर्फ और सिर्फ दिन में एक बार, एक हफ्ते तक, and you should be able to see the results. Now यहाँ पे जो मैंने इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल किए हैं इनकी डिटेल्स मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, जस्ट इन केस आप ट्राई करना चाहते हैं तो। और सारे ब्रांड्स भी लाइक जो भी डिटेल है वो मेंशन होगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सो चेक करना ज़रा भी ना भूलें। मैं आपको मिलती हूँ बहुत ही जल्दी अगले अमेजिंग वीडियो के साथ में। Bye bye, take care and I love you all so much. Bye.